Hey guys, welcome back to my channel. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Top 10 Batting tips के बारे में और कौन सा गेम है। इस गेम का नाम है Sachin Saga Pro Cricket Game और ये अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए आपको एक मैप दिखाई दे रहा होगा और इसमें जो आपको full length, good length, short length दिखाई दे रहा है, इसी लेंथ पर हम बात करने वाले हैं, शॉर्ट सिलेक्शन करने वाले हैं इसी मैप के हिसाब से। तो आप भूलिएगा मत, मैं बार-बार आपको ये मैप दिखाने वाला नहीं हूँ। और साथ ही यहाँ आप देख लीजिए हमें स्ट्रोक और लॉफ्ट दो बटन देखने के लिए मिलता है और इसी बटन पे हमें सेलेक्ट करके अपने शॉट सिलेक्शन करना होता है। अगर हमें हवाई फायरिंग करना है तो हमें लॉफ्ट बटन पे ही क्लिक करना होगा और जितने भी मैंने यहाँ पे शॉट मारा है सभी लॉफ्ट बटन पे ही क्लिक करके मारा है। तो मैं आपको वीडियो में बार-बार ये नहीं बताऊंगा कि आपको लॉफ्ट बटन क्लिक करके इधर स्वाइप करके शॉट खेलना है। मैं आपको डायरेक्ट शॉट खेलूंगा और जो मैं शॉट खेलूंगा आप समझ जाइएगा कि सबसे पहले मैंने लॉफ्ट बटन पे क्लिक किया है। आप स्ट्रोक बटन पे क्लिक करके भी शॉट खेल सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर हवाई फायरिंग करने के लिए आपको लॉफ्ट बटन पे ही क्लिक करना होगा। अब चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये जो बॉल है पूरी तरह से गुड लेंथ एरिया में है और इसको मैं सीधे खेल दूंगा, यहाँ पे देख लीजिए, और मुझे इजीली 4 मिल जाएगा। अब इसको मैंने कैसे खेला, अगर आप स्लो मोशन में देखेंगे तो जैसे ही बॉल गुड लेंथ पे रिलीज हो रहा है तैसे मैं स्क्रीन पे नीचे की तरफ स्वाइप करूँगा। जी हाँ, तिरछा, जैसे यहाँ पे तीर आपको दिखाई दे रहा होगा उसी तरह से मैं स्क्रीन पे तिरछा स्वाइप करता हूँ नीचे की तरफ और मैं सामने बहुत ईजी तरीके से शॉट खेल लेता हूँ और मुझे 4 मिल जाता है। हम आपको बता दें कि इस गेम में आपको शॉट सिलेक्शन करने के लिए आपको दाएं बाएं ऊपर नीचे स्क्रीन पे स्वाइप करना है, तब जाकर आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से शॉट खेल पाएंगे, क्योंकि शॉट मारने का तरीका ही यही है कि आपको स्क्रीन पे स्वाइप करना है। अब किधर करना है ये बॉल पे डिपेंड करता है कि बॉल किधर आ रही है और किधर आप शॉट सिलेक्शन करते हैं। जैसे यहाँ आप देखिए ये पूरी तरह से यहाँ पे शॉर्ट लेंथ पे है, तो अब इसको मैंने अपर कट खेला है। अब इसको मैंने कैसे खेला है अगर आप ध्यान से देखेंगे, मैं आपको स्लो मोशन में यहाँ पे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जो शॉर्ट लेंथ पे बॉल गिर रही है उसके बाद से मैं क्या करूँगा, ऊपर की तरफ स्क्रीन पे स्वाइप कर दूंगा। जी हाँ, जैसे ही मैं ऊपर की तरफ स्क्रीन पे स्वाइप कर रहा हूँ यहाँ पे मुझे 4 रन मिल जाएगा। और आपको फील्डर भी देखते रहना है कि फील्डर किधर हैं, उसके हिसाब से आपको शॉट सिलेक्शन करना है, जो कि मैंने बहुत ही अच्छे से किया और इजीली यहाँ पे हमें 4 मिल गया। अगर आप ध्यान से यहाँ पे देखेंगे तो ये पूरी तरह से शॉर्ट लेंथ पे है और बाउंस जा रहा है बॉल, तब मैंने ऊपर की तरफ अपर कट खेला है, ऊपर की तरफ Screen swipe करके खेला है।
Marvellous performance. He's an improved player now. You make a mistake, you pay the price.
ऐसी बॉल को आप भी अपर कट ईजिली खेल पाएंगे स्क्रीन पर ऊपर की तरफ स्वाइप करके।
Bowler's looking a bit tense.
अब हम अगर नेक्स्ट ball यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये भी क्या है, पूरी तरह से शॉर्ट लेंथ पे है और इसको भी मैं इजीली फोर मार सकता हूँ।
Where the one to
अब मैंने इसको कैसे मारा तो मैं आपको स्लो मोशन में आप ध्यान से देखिएगा।
Straight into the gap for a boundary.
यहाँ पे देखिए जैसे ही बंदे ने रिलीज किया उसके बाद से मैं क्या करूँगा, स्क्रीन पे लेफ्ट की तरफ स्वाइप कर दूंगा। यहाँ पे देख लीजिए तीर यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा होगा, आप तीर को ध्यान से देखिएगा, इधर ही मैंने स्क्रीन को स्वाइप किया है और इजीली हमें फोर मिल गया है। और यहाँ पे जो ऊपर आपको छोटा-छोटा बिंदी दिखाई दे रहा होगा ये फील्डर हैं और बताते हैं कि कहाँ-कहाँ पे खड़े हैं, उसके हिसाब से आप अपना शॉट सिलेक्शन कर सकते हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से। जी हाँ, तो शॉट खेलने के लिए आपको स्क्रीन पे स्वाइप करना होगा, लेकिन किधर करना है ये बॉल पे डिपेंड करता है कि बॉल किधर आ रही है।
Straight out of the bat towards the boundary.
अगर हम नेक्स्ट बॉल की बात करें तो यहाँ पे देखिए ये ball पूरी तरह से Good length area में है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा।
Batsman rolling up both sleeves to face his first ball.
अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो इसको मैंने सामने की तरफ मारा है और यहाँ पे हमें four मिल जाएगा।
Oh, what a shot. That'll be four.
तो सामने की तरफ कैसे मारा है, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये गुड लेंथ एरिया में है और मैं स्क्रीन पे नीचे की तरफ स्वाइप किया हूँ और देखिए कितना इजीली मैंने सामने की तरफ चौका मार दिया है। जो भी गुड लेंथ एरिया में होगी या फिर फुल लेंथ बॉल होगी उसको अगर आप सामने की तरफ खेलते हैं, हम आपको बता दें कि वो सभी बॉल आप पीछे की तरफ भी खेल सकते हैं। जी हाँ, अब हम जो गुड लेंथ बॉल होगी या फिर मान के चलिए फुल लेंथ बॉल होगी उनको आप सामने भी खेल सकते हैं और पीछे भी खेल सकते हैं। आप चाहें तो सामने आगे की तरफ नीचे की तरफ स्क्रीन पे स्वाइप करेंगे तो सामने जाएगा और ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो पीछे शॉट हो जाएगा, लेकिन परफेक्ट आपको स्वाइप करना होगा टाइमिंग के साथ।
What the batting that is. That's a proper cricket shot.
अब यहाँ पे ये जो बॉल है ये पूरी तरह से शॉर्ट लेंथ पे है, यहाँ पे देख लीजिए। अब इसको देखिए मैं कितना बेहतरीन तरीके से यहाँ पे लेग साइड में खेला हूँ। अब मैंने यहाँ पे क्या किया, तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो जैसे ही शॉर्ट लेंथ पे यहाँ पे बॉल रिलीज हो रही है उसके बाद से मैं लेफ्ट में स्क्रीन को स्वाइप कर दूंगा। यहाँ पे आपको तीर दिखाई दे रहा है, इधर ही मैंने स्क्रीन को स्वाइप किया बहुत ही परफेक्ट टाइमिंग के साथ और यहाँ पे हमें फोर रन मिल गए। तो आपको स्वाइप बहुत ही परफेक्ट टाइमिंग के साथ करना होगा। जैसे ही बंदा ball को Release करेगा उसी के साथ आपको क्या करना है, शॉट सिलेक्शन करना होगा।
Four all the way.
इसका आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेना है। जी हाँ, अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो थोड़ा शॉट सिलेक्शन करने में आपको दिक्कत होगी, लेकिन एक बार आपको समझ में आ जाएगा तो आप इजीली ऊपर नीचे दाएं बाएं स्वाइप करके और शॉट सिलेक्शन कर पाएंगे।
Well connected. Excellent placement and timing.
अब यहाँ पे देखिए ये बॉल आप देख लीजिए शॉर्ट लेंथ और गुड गुड लेंथ एरिया दोनों में ही है और इसको मैंने कितना ईजिली पीछे की तरफ मारा है। अब मैंने इसको कैसे मारा है देखिए, ये पूरी तरह से ना गुड लेंथ पे है ना पूरी तरह से शॉर्ट लेंथ पे है, तो ये मान के चलिए आधा शॉर्ट लेंथ ही है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे बॉल जैसे ही रिलीज करेगा मैं स्क्रीन को ऊपर की तरफ स्वाइप करूँगा, क्योंकि ये बॉल कमर के ऊपर है। अब मैं इसको जब ऊपर की तरफ स्क्रीन स्वाइप करूंगा तो ये पीछे की तरफ शॉट खेलेगा। ध्यान से आपको देखना है, जैसे मैं ऊपर की तरफ स्वाइप करूंगा ये पीछे की तरफ शॉट खेलेगा और कुछ शॉट ये ऑटोमेटिक अपने हिसाब से खेल लेता है। जी हाँ, मान लीजिए बॉल जैसे भी आया, अगर आप उसी दिशा में स्वाइप करते हैं तो ये शॉट सिलेक्शन बहुत ही अच्छे से कर लेता है, जैसे यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है। अभी यहाँ पे देखिए, ये भी मान के चलिए थोड़ा सा गुड लेंथ एरिया में है और इसको खेलने के लिए मैं कितना बेहतरीन तरीके से ऊपर की तरफ पीछे मैंने मार दिया। अब मैंने इसको कैसे खेला, स्लो मोशन में अगर आप देखेंगे तो ये गुड लेंथ एरिया में है और स्पिनर फेंक रहा है। तो मैं क्या करूँगा, स्क्रीन को ऊपर की तरफ स्वाइप करूँगा और ये पीछे की तरफ ईजिली फोर रन मिल जाएंगे। मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो भी गुड लेंथ पे बॉल होगी उसको हम आगे पीछे दोनों तरफ ईजिली मार सकते हैं। हम इस बॉल को आगे भी खेल सकते हैं और पीछे भी खेल सकते हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब ये देखिए, ये शॉर्ट लेंथ पे है थोड़ा सा, तो इसको मैंने कितना ईजिली लेग साइड में चौका मार दिया। अब मैंने इसको कैसे खेला, अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पे, तो जैसे इसने बंदे ने बॉल को रिलीज किया है उसके बाद से मैंने क्या किया है, लेफ्ट में स्क्रीन को स्वाइप कर दिया है और ये शॉर्ट सिलेक्शन कर लिया है कि इसको शॉर्ट खेलना है चौके के लिए। परफेक्ट मैंने स्वाइप किया और इसने परफेक्ट यहाँ पे चौका मारा है, जो कि आपको देखने के लिए मिल ही रहा होगा। तो आपको शॉट सिलेक्शन बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट करना है, तब जाकर आप इजीली छक्के चौके मार पाएंगे। अब यहाँ पे देखिए, ये जो बॉल है पूरी तरह से गुड लेंथ एरिया में। अब इसको यहाँ पे देखिए मैं पीछे की तरफ कितना इजीली मार दूंगा, क्योंकि पीछे वहाँ पे जहाँ शॉट मैंने मारा वहाँ पे कोई भी बंदा नहीं है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मैं इस शॉट को सामने भी खेल सकता हूँ नीचे स्वाइप करके, लेकिन पीछे कोई भी बंदा नहीं है, इसलिए मैंने ऊपर की तरफ स्वाइप किया और मुझे ईजिली फोर मिल गया। तो आपको ध्यान देना है कि किधर किधर बंदे खड़े हैं, उधर आपको नहीं मारना है, जिधर पूरी तरह से खाली एरिया है वहाँ पे आपको शॉट सिलेक्शन करना है स्क्रीन पे स्वाइप करके, तब जाकर आप इसमें बहुत ज़्यादा स्कोर कर पाएंगे। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट बॉल को और इसको देखिए मैंने कितने बेहतरीन तरीके से मारा है। अब यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो ये पूरी तरह से गुड लेंथ एरिया में है और इसको मैंने सामने की तरफ मारा। ध्यान से देखिए, मैंने आपको बोला था गुड लेंथ जो बॉल होगी उसको मैं सामने भी मार सकता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये गुड लेंथ पे बॉल आया और मैंने स्क्रीन को नीचे की तरफ स्वाइप किया बिल्कुल गेंद के सामने। उसके बाद से इसने सोचा बहुत ही ईजिली यहाँ पे सामने, बिल्कुल सामने इसने चौका मार दिया है। तो इस तरह से आपको शॉट सिलेक्शन करना होगा। गुड लेंथ में जितने भी बॉल आएंगी उसको आप आगे पीछे मार सकते हैं। जो भी स्पिनर फेंक रहा होगा उसको आप इजीली छक्के चौके मार सकते हैं, बहुत ही इजी तरीके से, बस थोड़ा सा समझना है। अब यहाँ पे देखिए ये बॉल भी पूरी तरह से यहाँ पे आपको गुड लेंथ एरिया में दिखाई दे रहा होगा। अब इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे मैंने क्या किया है, अगर मैं आपको स्लो मोशन में दिखाऊं तो ये ऑफ साइड में है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे स्क्रीन पे ऊपर की तरफ धीरे से, यहाँ पे देखिए मैं स्क्रीन पे ऊपर की तरफ तिरछा स्वाइप कर दूंगा और ये देखिए कितना बेहतरीन तरीके से पीछे चौका चला जाएगा। तो ये शॉट सिलेक्शन आपको करना होगा क्योंकि ये बॉल पूरा ऑफ साइड में था, तो ये शॉट हम खेल सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से। और यहाँ पे हमें फोर मिल जाता है, जो कि बहुत ही बेहतरीन बात है। इसमें आपको शॉट सिलेक्शन ही करना है। स्क्रीन पे स्वाइप करके आप ध्यान से देखिएगा कि बॉल कहाँ पे पिच हो रहा है। अगर आप एक बार बॉल को पिच होते हुए नज़र आ रहा है उसके हिसाब से आप बहुत ही चालाकी से अपना शॉट सिलेक्शन करिएगा और इजीली आपको रन मिल जाएंगे। इसमें आपको रन मारना बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। अगर आप इस गेम को आप समझ जाते हैं अपने हिसाब से तो इजीली आप खेल पाएंगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब से हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.